नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। आम आदमी पार्टी ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लिए तो उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, लेकिन चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बावजूद राजस्थान में अब तक उम्मीदवारों के नाम की घोषणा नहीं की गई है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या आम आदमी पार्टी कांग्रेस के उम्मीदवारों की लिस्ट का इंतजार कर रही है या देरी के पीछे कोई और ही वजह है। जब आम आदमी पार्टी के राजस्थान प्रभारी विनय कुमार मिश्रा से बातचीत की, आप नेता ने राजस्थान में उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने में हुई देरी की वजह बताते हुए कहा कि राजस्थान की हर सीट पर संभावित उम्मीदवारों का चयन हो चुका है, लेकिन पितृपक्ष की वजह से नामों की घोषणा रुकी हुई थी, लेकिन जल्द ही पीएसी फैसला लेगी और एक से दो दिन में पहली लिस्ट जारी होगी। अब तक राजस्थान में कांग्रेस की लिस्ट जारी न होने और आईएनडीआईए गठबंधन के बारे में सवाल पूछे जाने पर आपके राजस्थान प्रभारी ने कहा कि आईएनडीआईए गठबंधन लोकसभा चुनाव के लिए हुआ है, जबकि राजस्थान में आप सभी 200 सीट पर अकेले और मजबूती से चुनाव लड़ेगी। वहीं आप नेता ने कहा कि राजस्थान के लिए अरविंद केजरीवाल ने जिन सात गारंटियों का ऐलान किया है, उन्हें प्रचार के दौरान घर-घर पहुंचाने पर फोकस रहेगा।